नमस्कार गाइस, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल स्टडी लेफ्ट में। और आज हम लेकर आए हैं भारत में यूरोपीय कंपनियों का आगमन से संबंधित हिस्ट्री के बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो कि आपके कंपटीशन एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट हैं। चलिए देखते हैं आज का पहला क्वेश्चन, सर्वप्रथम कौन सी विदेशी कंपनी का आगमन भारत में हुआ? ऑप्शन ए अंग्रेज, option B Dutch, option C पुर्तगाली, ऑप्शन डी फ्रांसीसी। तो गाइस इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन सी पुर्तगाली। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, भारत आने वाला प्रथम पुर्तगाली व्यक्ति था? Option A Francisco de Almeida, Vasco da Gama, Nunes da Cunha, option D Alfonso de Albuquerque. तो गाइज इस क्वेश्चन का सही आंसर है आपका option B Vasco da Gama. अब देखते हैं guys next question. Next question है हमारा, सर्वप्रथम भारत आने वाला डच नागरिक कौन था? Option A captain Hawkins, option D B Nuno da Cunha, option C Vasco da Gama, option D Cornelis de Houtman. तो गाइज इस क्वेश्चन का सही आंसर है option D Cornelis de Houtman. अब देखते हैं guys next question. Next question है, जहांगीर के दरबार में आने वाला प्रथम अंग्रेज था? ऑप्शन ए जेम्स प्रथम, option B sir John Child, option C William Hawkins और ऑप्शन डी है टॉमस रो। तो गाइज इस क्वेश्चन का सही आंसर है option C William Hawkins. Next question देखते हैं, जेम्स प्रथम ने किसे अपना राजदूत बनाकर मुगल बादशाह जहांगीर के दरबार में भेजा? Option A sir Thomas Roe, option B William Hawkins, option C Francis Day, option D Maharani Elizabeth. तो गाइज इस क्वेश्चन का सही आंसर है आपका option A sir Thomas Roe. Next question देखते हैं, फोर्ट विलियम नामक बस्ती कहाँ स्थापित की गई थी? Option A Madras, option B Bombay, option C Calcutta, option D Assam. तो गाइज इस क्वेश्चन का सही आंसर है आपका option C Calcutta. Next question देखते हैं, प्रथम कर्नाटक युद्ध किन दो विदेशी शक्तियों के मध्य हुआ था? ऑप्शन ए डच अंग्रेज, ऑप्शन बी डेनिश पुर्तगाली, ऑप्शन सी अंग्रेज फ्रांसीसी, ऑप्शन डी डच फ्रांसीसी। तो गाइज इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन सी अंग्रेज फ्रांसीसी। अब देखते हैं गाइज नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में पहली डच फैक्ट्री स्थापित की गई। ऑप्शन ए पुलीकट 1610 ईस्वी, ऑप्शन बी मसूलीपट्टनम 1605 ईस्वी, ऑप्शन सी सूरत 1600 ईस्वी, ऑप्शन डी है कासिम बाजार पंद्रह सौ उनसठ ईस्वी। तो गाइज इस क्वेश्चन का सही आंसर ऑप्शन बी मसूलीपट्टनम 1605। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, सन सोलह सौ उनतालीस में फ्रांसिस डे ने किस राजा से मद्रास छीन लिया? ऑप्शन ए बादशाह फर्रुख सियार से, ऑप्शन बी जहांगीर से, ऑप्शन सी कर्नाटक के नवाब से, ऑप्शन डी चंद्रगिरी के राजा से। तो गाइज इस क्वेश्चन का सही आंसर है आपका देखिएगा ऑप्शन डी चंद्रगिरी के राजा से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वांडीवास का युद्ध कब हुआ था? ऑप्शन ए 22 जनवरी 1760 को, 25 जनवरी 1760 को, 22 जनवरी सत्रह सौ अट्ठावन को और डी ऑप्शन है 22 फरवरी 1760 को। तो गाइस इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन ए 22 जनवरी 1760 ईस्वी। रेगुलेटिंग अधिनियम कब पारित किया गया था? ऑप्शन ए सत्रह सौ इकहत्तर, ऑप्शन बी सत्रह सौ बहत्तर, ऑप्शन सी सत्रह सौ तिहत्तर और ऑप्शन डी है सत्रह सौ चौहत्तर। तो गाइस इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन सी सत्रह सौ तिहत्तर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, बंगाल का प्रथम गवर्नर जनरल कौन था? Option A Warren Hastings, option B William Bentinck, option C Lord Canning, option D Robert Clive. तो गाइस इस क्वेश्चन का सही आंसर है option A Warren Hastings. Next question देखते हैं, बंगाल का प्रथम गवर्नर था Lord Canning, option B Warren Hastings, option C Robert Clive, option D है विलियम बेंटिक। तो गाइस इस क्वेश्चन का सही आंसर है option C Robert Clive. Next question देखते हैं, द्वैत शासन व्यवस्था की समाप्ति का श्रेय किसे जाता है? लॉर्ड कैनिंग को, ऑप्शन बी विलियम हॉकिंस को, option C sir John Child को, ऑप्शन डी है वॉरेन हेस्टिंग्स को। तो गाइस इस क्वेश्चन का सही आंसर है option D Warren Hastings. Next question देखते हैं, एक्ट ऑफ सेटलमेंट किस अधिनियम को कहा जाता है? रेगुलेटिंग एक्ट सत्रह सौ तिहत्तर को, option B Pitt's India act सत्रह सौ चौरासी को, ऑप्शन सी अठारह सौ तैंतीस ईस्वी का चार्टर एक्ट और ऑप्शन डी है वर्नाक्यूलर प्रेस एक्ट अठारह सौ अठहत्तर ईस्वी। तो गाइस इस क्वेश्चन का सही आंसर है option B Pitt's India act सत्रह सौ चौरासी। अब देखते हैं guys next question. Next question है हमारा, मंगल पांडे को फांसी की सज़ा कब दी गई थी? ऑप्शन ए आठ नवंबर अठारह सौ सत्तावन ईस्वी को, ऑप्शन बी आठ अप्रैल अठारह सौ सत्तावन ईस्वी को, ऑप्शन सी आठ नवंबर अठारह सौ साठ ईस्वी को, ऑप्शन डी है आठ मई अठारह सौ सत्तावन ईस्वी को। तो गाइज इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन बी आठ अप्रैल अठारह सौ सत्तावन को। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, चेत सिंह कहाँ के राजा थे? Option A Banaras, option B Delhi, option C Rajasthan और ऑप्शन डी है कश्मीर। तो गाइज इस क्वेश्चन का सही आंसर है आपका option A Banaras. Next question देखते हैं, सालाबाई की संधि किसके किसके मध्य हुई थी? ऑप्शन ए अंग्रेज फ्रांसीसी, ऑप्शन बी मराठा अंग्रेज, option C Maratha Nizam, option D है निजाम अफगान। तो गाइज इस क्वेश्चन का सही आंसर है option E Maratha, option B Maratha अंग्रेज। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, तृतीय आंग्ल मैसूर युद्ध की समाप्ति किस संधि के द्वारा हुई थी? ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ऑप्शन ए सालाबाई की संधि, ऑप्शन बी पेरिस की संधि, ऑप्शन सी श्रीरंगपट्टम की संधि, ऑप्शन डी पुरंदर की संधि। तो गाइज इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन सी श्रीरंगपट्टम की संधि। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, बंगाल का शेर किस अंग्रेज गवर्नर जनरल को कहा जाता है? तो ऑप्शन ए है Lord Cornwallis, option B John Shore, option C Lord Wellesley, option D है लॉर्ड मिंटो। तो गाइज इस क्वेश्चन का सही आंसर है option C Lord Wellesley.
Ranjit Singh संबंधित थे ऑप्शन ए अहलूवालिया मिसल से, option B Sukerchakia misl, option C Faizullahpuriya misl से और ऑप्शन डी है फुलकिया मिसल से। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है guys option B Sukerchakia. Next question है, किसकी सहायता के पश्चात रणजीत सिंह को राजा की उपाधि प्राप्त हुई? Option A Jama Shah, option B Ahmad Shah Abdali, option C Rani Oscar, option D है दीवान मोहकम चंद। तो गाइस इस क्वेश्चन का सही आंसर है option A Jama Shah. Next question देखते हैं, कश्मीर अभियान के दौरान वहां के शासक थे? Option A Jama Shah, option B Mohkam Chand, option C Ata Mohammad Khan Rawail, option D Fateh Khan. तो गाइस इस क्वेश्चन का सही आंसर है option C Ata Mohammad Khan Rawail. Next question देखते हैं, प्रथम आंग्ल सिख युद्ध के समय गवर्नर जनरल था? Option A Lord Auckland, option B Lord Cornwallis, option C Lord Dalhousie, option D Lord Hardinge. तो ऑप्शन इस क्वेश्चन का सही आंसर है option D Lord Hardinge. Next question देखते हैं, सोबराव का युद्ध कब हुआ था? ऑप्शन ए 10 फरवरी 1846 को, ऑप्शन बी 10 जनवरी 1844 को, ऑप्शन सी 15 फरवरी 1845 को, ऑप्शन डी है 15 मार्च 1842 को। है इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन ए 10 फरवरी 1846 को। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, रणजीत सिंह के समय कितनी सिख मिसलें थीं? ऑप्शन ए 11, ऑप्शन बी 12, ऑप्शन सी 13 और ऑप्शन डी 16। तो गाइस इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन बी 12। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, ऑप्शन सी प्रशासन की सबसे छोटी इकाई होती थी। Option A taluka, option B pargana, option C panchayat, option D प्रांत। तो गाइस इस क्वेश्चन का सही आंसर है option C panchayat. Next question देखते हैं, प्रांत के मुखिया को कहा जाता था? Option A Kardar, option B Sardar, option C राजा और ऑप्शन डी नाजिम। तो गाइस इस क्वेश्चन का सही आंसर है option D Nazim. Next question देखते हैं, राज्य के सर्वोच्च न्यायालय को क्या कहा जाता था? ऑप्शन ए अदालत उल आला, ऑप्शन बी दफ्तर ए मवाजिब, ऑप्शन सी अदालत उल तौजीहत, ऑप्शन डी अदालत ए कारदार। तो गाइस इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन ए अदालत उल आला। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, राजा रणजीत सिंह के शासनकाल में वित्त मंत्री थे। Option A Dhyan Singh, option B Dinanath, option C Azizuddin, option D Dalip Singh. तो गाइस इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन बी दीनानाथ। तो गाइस
इलाहाबाद की संधि संपन्न हुई थी ऑप्शन ए 16 अगस्त 1756 को, ऑप्शन बी 16 अगस्त 1765 को, ऑप्शन सी 15 फरवरी 1760 और ऑप्शन डी 16 अक्टूबर 1766 को। तो गाइस इस क्वेश्चन का सही आंसर जो है वो है 16 अगस्त 1765 को। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट है हमारा स्थायी बंदोबस्त को किसने लागू किया था? Option A Lord Cornwallis, option B Lord Clive, option C William Hawkins, option D है वॉरेन हास्टिंग्स। तो गाइज इस क्वेश्चन का सही ऑप्शन है option A Lord Cornwallis. Next question देखते हैं, रैयत से अभिप्राय है। ऑप्शन ए जमींदारी, ऑप्शन बी मुखिया, ऑप्शन सी किसान और ऑप्शन डी है ग्राम सेवक। तो गाइज रैयतवाड़ी व्यवस्था जो थी वो किसानों से संबंधित थी, तो इसका क्वेश्चन सही क्वेश्चन सही आंसर होगा ऑप्शन सी किसान। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, भारत में समाज सुधार कहाँ से प्रारंभ हुआ था? Option A Assam, option B Mumbai, option C Madras, option D Bengal. तो गाइज इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन डी बंगाल। अब देखते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन से हमारा युवा बंगाल आंदोलन के प्रवर्तक थे। Option A Annie Besant, option B Henry Vivian Derozio, option C Dayanand Saraswati, option D Raja Ram Mohan Roy. तो गाइस इस क्वेश्चन का सही आंसर है option B Henry Vivian Derozio. Next question देखते हैं, भारतीय पुनर्जागरण के जनक कौन थे? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कंपटीशन एग्जाम में आता है। Option A Raja Ram Mohan Roy, option B Swami Dayanand Saraswati, option C Vivekananda, option D Keshab Chandra Sen. तो गाइस इस क्वेश्चन का सही आंसर है option A Raja Ram Mohan Roy. Next question देखते हैं, ब्रज विलास के लेखक थे। Option A Keshab Chandra Sen, option B Pandit Ishwar Chandra Vidyasagar, option C Vivekananda, option D Dayanand Saraswati. तो गाइस इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन बी पंडित ईश्वर चंद्र विद्यासागर। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पत्रकारिता के जनक के रूप में जाने जाते हैं। Option A Raja Ram Mohan Roy, option B Dayanand Saraswati, option B Vivekananda, वो option C Vivekananda, option D है देवेंद्र नाथ टैगोर। तो गाइस इस क्वेश्चन का सही आंसर है option A Raja Ram Mohan Roy. Next question देखते हैं, स्वामी विवेकानंद के बचपन का क्या नाम था? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। Option A Naresh Dutt, option B Narendra Nath Dutt, option C Nagesh Nath Dutt, option D है नरोत्तम दास। तो गाइस इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन बी
नरेंद्र नाथ दत्त। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, प्रार्थना समाज के संस्थापक थे। Option A Mahadev Govind Ranade, option B Gopal Krishna Gokhale, option C Keshav Chandra Sen, option D है आत्माराम पांडुरंग। तो गाइस इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन डी आत्माराम आत्माराम पांडुरंग।
भारत में सस्ता सत्ता का हस्तांतरण किस अधिनियम के द्वारा किया गया था? ऑप्शन ए भारत शासन अधिनियम 1935, भारत शासन अधिनियम 1919 और भारत शासन अधिनियम अठारह सौ अट्ठावन, ऑप्शन डी भारत शासन अधिनियम 1861। तो गाइस इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन सी भारत शासन अधिनियम अठारह सौ अट्ठावन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, भारत का प्रथम वायसराय कौन था? Option A Lord Canning, option B Warren Hastings, option C Sir John Shore, option D William Bentinck. तो गाइस इस क्वेश्चन का सही आंसर है option A Lord Canning. Next question देखते हैं, लॉर्ड रिपन भारत का वायसराय में बनकर आया सन 1876 में, ऑप्शन बी सन 1880 में, ऑप्शन सी सन 1882 में, ऑप्शन डी सन 1831 ईस्वी में। तो गाइस इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन बी सन 1880 में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, स्थानीय स्वशासन का पिता किसे कहा जाता है? Option A Lord Cornwallis, option B Lord Lytton, option C Lord Dufferin, option D Lord Ripon. तो गाइस इस क्वेश्चन का सही आंसर है option D Lord Ripon. Next question देखते हैं, समाचार पत्रों पर लगे प्रतिबंध को समाप्त करने का श्रेय जाता है। Option A William Bentinck, option B Lord Lytton, option C Lord Ripon, option D Lord Dufferin. तो गाइस इस क्वेश्चन का सही आंसर है option C Lord Ripon. Next question देखते हैं, इल्बर्ट बिल को कब लागू किया गया था? 9 फरवरी अठारह सौ तिरासी ईस्वी को, ऑप्शन बी 9 फरवरी अठारह सौ इक्यासी को, ऑप्शन सी 4 फरवरी अठारह सौ अड़तीस को और ऑप्शन डी है 6 फरवरी उन्नीस सौ तिरासी को। तो गाइस इस क्वेश्चन का सही आंसर है 9 फरवरी अठारह सौ तिरासी यानी ऑप्शन ए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, भारत के किस वायसराय को भारत के उद्धारक की संज्ञा दी गई थी? Option A Lord Ripon, option B Lord Lytton, option C Lord Curzon, option D Lord Dufferin. तो गाइस इस क्वेश्चन का सही आंसर है option A Lord Ripon. Next question देखते हैं, ल्हासा की संधि कब संपन्न हुई थी? ऑप्शन ए सितंबर 1940 ईस्वी में, ऑप्शन बी सितंबर 1904 ईस्वी में, ऑप्शन सी अक्टूबर 1905 ईस्वी में, ऑप्शन डी है 1904 ईस्वी में। तो गाइस इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन बी सितंबर 1904 ईस्वी में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, राष्ट्रीय शोक दिवस कब मनाया गया था? ऑप्शन ए चौदह अक्टूबर उन्नीस सौ पाँच ईस्वी को, ऑप्शन बी अठारह अक्टूबर उन्नीस सौ पाँच ईस्वी को, ऑप्शन सी है सोलह अक्टूबर उन्नीस सौ पाँच ईस्वी को और ऑप्शन डी है पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी को। तो गाइस इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन सी सोलह अक्टूबर 1905 ईस्वी को। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, किस अधिनियम को शुभ चिंतक स्वेच्छाचारितावाद की संज्ञा दी गई थी? ऑप्शन ए भारत परिषद अधिनियम अठारह सौ इकसठ, ऑप्शन बी भारत शासन अधिनियम अठारह सौ अट्ठावन, ऑप्शन सी भारत शासन अधिनियम उन्नीस सौ उन्नीस और ऑप्शन डी दिया है भारत शासन अधिनियम उन्नीस सौ पैंतीस। तो गाइज इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन ए भारत परिषद अधिनियम अठारह सौ इकसठ। तो गाइज
निम्न में से खाद्यान्न फसल नहीं है, धान, गेहूं, कपास, मक्का। तो गाइस इस क्वेश्चन का ऑप्शन सी कपास सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, बागान कृषि के अंतर्गत कौन सी फसल आती है? ऑप्शन ए चाय, ऑप्शन बी गेहूं, ऑप्शन सी मक्का, ऑप्शन डी कपास। तो गाइस इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन ए चाय। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अमेरिका में गृह युद्ध प्रारंभ हुआ अठारह सौ उनहत्तर ईस्वी में, अठारह सौ इकसठ ईस्वी में, अठारह उन्नीस सौ इकसठ ईस्वी में और सत्रह सौ छिहत्तर ईस्वी में। गाइस इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन बी अठारह सौ इकसठ ईस्वी में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्वेज नहर किन दो सागरों को जोड़ती है? ऑप्शन ए काला सागर और लाल सागर को, ऑप्शन बी भूमध्य सागर और काला सागर को, ऑप्शन सी मृत सागर और लाल सागर को, ऑप्शन डी है भूमध्य सागर एवं लाल सागर को। तो गाइज इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन डी भूमध्य सागर और लाल सागर को। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, औद्योगिक क्रांति का आरंभ किस देश में हुआ? Option A England, option B Bharat, option C चीन और ऑप्शन डी अमेरिका। तो गाइज इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन ए इंग्लैंड। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, आधुनिक परिवहन के रूप में पहला व्यावहारिक एवं सफल प्रयोग कहाँ हुआ था? Option A Bombay Thane, option B Hyderabad और नागपुर के बीच में, ऑप्शन सी मैनचेस्टर लिवरपूल और ऑप्शन डी है चीन और जापान। तो गाइज इस क्वेश्चन का सही आंसर है मैनचेस्टर और लिवरपूल लिवरपूल। अब देखते हैं guys next question. Next question है हमारा, सरकारी तौर पर बम्बई ठाणे के मध्य पहली ट्रेन कब चली? 18 नवंबर अठारह सौ बावन को, ऑप्शन बी 16 अप्रैल अठारह सौ तिरपन को, ऑप्शन सी 20 अप्रैल 1860 को और ऑप्शन डी है 16 अप्रैल 1835 ईस्वी को। तो गाइस इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन बी 16 अप्रैल अठारह सौ तिरपन ईस्वी को। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, भारतीय रेलवे के विकास का प्रथम चरण था? ऑप्शन ए अठारह सौ उनचास से अठारह सौ उनहत्तर ईस्वी, ऑप्शन बी 1850 से 1870 ईस्वी, ऑप्शन सी 1840 से अठारह सौ उनचास ईस्वी और ऑप्शन डी दिया है अठारह नौ अठारह सौ नौ से 1815 ईस्वी तक। तो गाइस इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन ए अठारह सौ उनचास से अठारह सौ उनहत्तर ईस्वी तक। अब देखते हैं guys next question. Next question है हमारा, रबी की फसल है। ऑप्शन ए बाजरा, ऑप्शन बी कपास, ऑप्शन सी गेहूं और ऑप्शन डी है तंबाकू। तो गाइस इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन सी गेहूं। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, पटसन एक फसल है। ऑप्शन ए रबी की, ऑप्शन बी जायद की, ऑप्शन सी खरीफ की और ऑप्शन डी है नकदी। तो गाइज इस क्वेश्चन का सही आंसर आएगा ऑप्शन डी नकदी।
ईस्ट इंडिया कंपनी के आज्ञा पत्र को कितने वर्ष पश्चात पुनरावर्तन किया जाता था? ऑप्शन ए 20 वर्ष, ऑप्शन बी 22 वर्ष, ऑप्शन सी 25 वर्ष, ऑप्शन डी 18 वर्ष। तो गाइस इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन ए 20 वर्ष। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, लॉर्ड मैकाले ने किस वर्ष अपना विवरण पत्र गवर्नर जनरल को सौंपा था? ऑप्शन ए 1836 में, ऑप्शन बी 1835 में, ऑप्शन सी 1853 में और ऑप्शन डी है 1860 में। तो गाइस इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन बी 1835 ईस्वी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, लॉर्ड विलियम बेंटिक के पश्चात भारत में कौन गवर्नर जनरल बनकर आया? Option A Lord Minto, option B Lord Amherst, option C है लॉर्ड ऑकलैंड, ऑप्शन डी है लॉर्ड डलहौजी। तो गाइस इस क्वेश्चन का सही आंसर है option C Lord Auckland. Next question देखते हैं, भारतीय शिक्षा का महाअधिकार पत्र की संज्ञा किसे दी जाती है? ऑप्शन ए 1813 का आज्ञा पत्र, ऑप्शन बी मैकाले का विवरण पत्र 1835, ऑप्शन सी बेंटिक की शिक्षा नीति 1835, ऑप्शन डी वुड का घोषणा पत्र अठारह सौ चौवन। इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन डी वुड का घोषणा पत्र अठारह सौ चौवन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्न में से वुड के घोषणा पत्र की विशेषता थी? ऑप्शन ए व्यावसायिक व स्त्री शिक्षा को प्रोत्साहन, ऑप्शन बी समाज के सभी वर्गों के लिए शिक्षा की व्यवस्था, ऑप्शन सी उच्च शिक्षा का माध्यम अंग्रेजी भाषा हो और ऑप्शन डी दिया है उपर्युक्त सी तो उपर्युक्त सभी। तो गाइज इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन डी उपर्युक्त सभी। अब देखते हैं guys next question. Next question है हमारा, भारतीय शिक्षा आयोग अठारह सौ बयासी को किस नाम से जाना जाता है? ऑप्शन ए हंटर आयोग, ऑप्शन बी कर्जन की शिक्षा नीति, ऑप्शन सी है गोखले विधेयक, ऑप्शन डी है हार्टोग समिति। तो गाइज इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन ए हंटर आयोग। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, गोखले विधेयक को किसके द्वारा प्रस्तुत किया गया था? Option A Gokuldas Gokhale, option B Gopal Krishna Gokhale, option C है गोपाल दास गोखले, ऑप्शन डी गोपाल राय गोखले। तो गाइज इस क्वेश्चन का सही आंसर है option B Gopal Krishna Gokhale. Next question देखते हैं, हार्टोग समिति का गठन कब किया गया था? ऑप्शन ए 1926 ईस्वी में, ऑप्शन बी 1931 ईस्वी में, ऑप्शन सी है उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी में, ऑप्शन डी 1927 ईस्वी। तो गाइज इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन सी
उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, किस योजना को केंद्रीय सलाहकार समिति रिपोर्ट कहा जाता है? ऑप्शन ए सार्जेंट योजना, option B Wood Abbott report, option C Hartog समिति, ऑप्शन डी गोखले विधेयक। तो गाइज इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन ए सार्जेंट योजना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, सांप्रदायिक निर्वाचन मंडल का पिता कहा जाता है? ऑप्शन ए लॉर्ड रिपन को, ऑप्शन बी लॉर्ड मिंटो को, option C Lord Lytton, option D है लॉर्ड मॉर्ले। तो गाइस इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन बी लॉर्ड मिंटो।
मुस्लिम लीग की स्थापना किस वर्ष हुई थी? ऑप्शन ए 1904 में, ऑप्शन बी 1905 में, ऑप्शन सी 1906 में और ऑप्शन डी है 1907 में। तो गाइज I think आप सबको पता होगा इस क्वेश्चन का आंसर है ऑप्शन सी 1906। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अंग्रेजों की नीति थी? ऑप्शन ए हिंदू मुस्लिम एकता, ऑप्शन बी फूट डालो और राज करो, ऑप्शन सी भारतीय जनता का प्रशासन में भागीदारी, ऑप्शन डी उपर्युक्त में से कोई नहीं। तो गाइज इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन बी फूट डालो और राज करो। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, स्वतंत्रता के पश्चात भारत में कितनी रियासतें थीं? ऑप्शन ए लगभग पाँच सौ बासठ, ऑप्शन बी लगभग छः सौ बावन, ऑप्शन सी लगभग दो सौ छप्पन, ऑप्शन डी है लगभग 526। तो गाइज इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन ए लगभग पाँच सौ बासठ। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, भारत का बिस्मार्क किसे कहा जाता है? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ये ऑप्शन ए दिया है Mahatma Gandhi, option B Bhagat Singh, option C Rajendra Prasad और ऑप्शन डी है दिया है सरदार वल्लभ भाई पटेल। तो गाइज इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन डी सरदार वल्लभ भाई पटेल। अब देखते हैं guys next question. Next question है हमारा, जूनागढ़ का विलय भारतीय संघ में कब किया गया था? ऑप्शन ए 9 नवंबर उन्नीस सौ सैंतालीस को, ऑप्शन बी 11 नवंबर उन्नीस सौ सैंतालीस को और ऑप्शन सी 9 नवंबर उन्नीस सौ चौहत्तर, ऑप्शन डी 6 नवंबर उन्नीस सौ सैंतालीस। तो गाइज इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन ए 9 नवंबर उन्नीस सौ सैंतालीस। अब गाइज देखते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, कश्मीर विलय के समय वहाँ के राजा थे? Option A Gulab Singh, option B Hari Singh, option C Hemant Singh और ऑप्शन डी दिया है दलीप सिंह। तो गाइज ये वाला क्वेश्चंस भी कई एग्जाम में पूछा जा चुका है और कई बार कंपटीशन में आया है। तो गाइज इस क्वेश्चंस का सही आंसर होगा option B Hari Singh. Next question देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा स्टैच्यू ऑफ यूनिटी से संबंधित है। So option A Subhash Chandra Bose, option B Bhagat Singh, option C Sardar Vallabh Bhai Patel, option D Bhimrao Ambedkar. तो गाइज इस क्वेश्चन का सही आंसर है option C Sardar Vallabh Bhai Patel. Next question है हमारा, Mohammedan Anglo Oriental Defence Association की स्थापना किस वर्ष किया गया था? ऑप्शन ए अठारह सौ तिरानवे में, ऑप्शन बी अठारह सौ उनतालीस में, ऑप्शन सी अठारह सौ पचानवे में, ऑप्शन डी है अठारह सौ बानवे में। तो गाइज इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन ए अठारह सौ
तिरानवे में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है ऑपरेशन विजय संबंधित था। ऑप्शन ए कश्मीर विलय, ऑप्शन बी जूनागढ़ विलय से, ऑप्शन सी हैदराबाद विलय से, ऑप्शन डी है गोवा विलय से। तो गाइस इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन डी गोवा विलय से। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, बारदोली सत्याग्रह के पश्चात वल्लभ भाई पटेल को कौन सी उपाधि प्रदान की गई थी? Option A Netaji, option B Shaheed, option C Sardar, option D Babu. तो गाइज इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन सी सरदार। तो गाइज आई थिंक आपको ये सारे क्वेश्चंस बहुत अच्छे लगे होंगे और हमारा वीडियो पसंद आया होगा। तो वीडियो को शेयर करना ना भूलें, लाइक करें, कमेंट करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। फिर मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।